To my YouTube channel. तो आज मैं आ गई हूँ फिर से एक नए केक की डिज़ाइन के साथ और आज का जो केक है हमारा बड़ा केक का Order है। तो ये 3KG का हम केक बनाने वाले हैं, जिसे बहुत ज़्यादा टॉल हाइटेड में हमें नहीं बनाना है, कम हाइट में ही बनाना। तो ऐसे मैंने दो स्पॉन्जेस बेक कर लिए थे सेम कंटेनर में और एक यहाँ पे मैंने टॉप सरफेस के लिए बेक किया था। तो केक से रिलेटेड जो भी मेजरमेंट है, cake tin है, सारी चीज़ें मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से चेकआउट कर लीजिएगा। और केक को ठंडा करने के बाद जैसे हम डिमोल्ड करते हैं वैसे हम यहाँ पे डिमोल्ड भी करेंगे और साथ में ब्रेड नाइफ़ के साथ सारे केक की लेयर्स की कटिंग भी करेंगे। और साथ में ये जो केक था सिंपल सोबर केक था, थीम के हिसाब से जो बर्थडे गर्ल की जो ड्रेस थी उसके हिसाब से, जो डेकोरेशन थी उसके हिसाब से उन्हें बहुत ही सिंपल डेकोरेशन चाहिए थी। साथ में फ्लेवर भी बहुत सिंपल थे। तो सारी चीज़ों के साथ केक को डेकोरेट करेंगे। और जो केक है हमारा, ये मुझे पहले ही Order मिला था। और साथ में सबसे बड़ी गड़बड़ आज ये हो गई केक को कि ये जो केक में जब मैं बेक करी थी, सारी चीज़ें करी थी और जहाँ पे स्टॉक में मैं अपना सारा सामान रखती हूँ, तो उसमें जो Drum Board था वो इस साइज़ का नहीं था, इससे काफ़ी ज़्यादा बड़ा था राउंड शेप में, जो कि यूज़ करना बेकार था और वो ज़्यादा कॉस्टली भी था। वन ट्वेंटी रुपीज़ कुछ करके मैंने उसे बाई किया था क्योंकि काफ़ी बड़ा था वो साइज़ में, इससे डबल था वो, तो वो यूज़ करना बिल्कुल बेकार था क्योंकि अगर उतना बड़ा मैं Cake board यूज़ करूँगी तो मुझे बॉक्स भी यूज़ करना पड़ेगा। और सेम साइज़ का मेरे पास जो Drum Board था वो हो गया था आउट ऑफ स्टॉक और मुझे एकदम भी ध्यान पे नहीं था। और इमीडिएटली मैं किस तरीके से लेके आऊँ, क्योंकि Order तो मुझे पहले से आया था लेकिन अभी इंस्टेंट मैं इस केक को डेकोरेट कर रही हूँ और जो शॉप है वो काफ़ी दूर थी और कोई जाने वाला था नहीं। तो मैंने क्या किया, यहाँ पर आगे आपको दिखाऊंगी, जो मुझे भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला उस चीज़ का। तो यहाँ पे सबसे पहले हम कटिंग कर लेंगे सारी लेयर्स की आराम से, जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ। उसके बाद बाद का जो प्रोसेस है वो मैं आपको दिखाऊंगी और किस तरीके से मैंने Drum Board की जगह मैं दूसरा बोर्ड यूज़ किया और उसका क्या रिज़ल्ट मुझे मिला, मैं वो चीज़ भी आप सबके साथ शेयर करूँगी। तो ये मेरे साथ फ़र्स्ट टाइम हुआ है, ऐसा कभी होता नहीं है, बट इसलिए मैं बहुत सारी चीज़ें अपने साथ स्टॉक में पहले से रखती हूँ कि कभी भी कोई भी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है और हमें हर क्वालिटी का प्रोडक्ट हमेशा ख़रीदना चाहिए और उसकी क्वालिटी को टेस्ट करना चाहिए। तो ये एमटीएफ का जो मैंने स्क्वायर बोर्ड यूज़ करती हूँ ना, ये वही है। तो ये देखिए, ये बहुत छोटा Drum Board था क्योंकि इसमें जो केक था ना वो और छोटा था। तो ये जितना मुझे केक के साइज़ का चाहिए था उससे भी छोटा था और उससे थोड़ा बेटर ये स्क्वायर शेप का था, क्योंकि स्क्वायर शेप में क्या होता है ना, साइड वाली जो ये कॉर्नर्स होते हैं ना, इसमें स्पेस बच जाती है। और जो ऊपर मैंने आपको गोल्डन वाला दिखाया ना, वो जो cake tin मैंने लिया है उससे भी छोटा है, वो सेवन इंच का Drum Board था जो आपको पिक्चर में आप देख रहे हो। तो वो राउंड शेप का था, उसमें पॉसिबल ही नहीं था, इसलिए मैंने आपको दोनों बोर्ड्स जो हैं वो दिखाए कि वो राउंड शेप है, उसमें स्पेस बिल्कुल भी नहीं बचती अगर मैं केक की आइसिंग करती। लेकिन अगर इसमें आप देख रहे हो, मैंने यहाँ पे एमडीएफ का जो यूज़ किया है स्क्वायर वाला बोर्ड, उस पर मैंने अगर केक स्लाइस को रखा है तो आराम से स्पेस इसमें बच जा रही है। तो बस यही फ़ायदा हो जाता है स्क्वायर शेप के केक बोर्ड पे। और सबसे बड़ी बात कि केक का जो बोर्ड था उस पर हमें कोई भी नाम वगैरह नहीं लिखना था, इसलिए मैंने ये स्क्वायर वाला यूज़ किया। अगर लिखना होता कुछ भी ऐसे तो फिर भी मैं केक के टॉप पे लिखती केक, जो भी नाम हमें लिखना है, बर्थडे गर्ल या बर्थडे बॉय का, लेकिन मुझे कुछ भी केक बोर्ड पे नहीं लिखना था। यहाँ पे मैंने स्क्वायर वाला यूज़ किया। और हमेशा ये जो एमटीएफ वाले होते हैं ना, इसमें दो के जी ढाई के जी का वेट आराम से आप हैंडल कर सकता है ये केक बोर्ड, क्योंकि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का बनता है। और ये मैंने थर्टीन रुपीज़ करके ईच पीस परचेज़ किया था। बाकी जो हम नॉर्मल गोल्डन वाले या फिर वाइट वाले जो दूसरे होते हैं वो हम यूज़ करते हैं ना, तो वो आपके सेवन रुपीज़ सिक्स रुपीज़ इस तरीके का चार्ज होता है। लेकिन इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है, तो ये हमें थर्टीन रुपीज़ करके मिलता है। कहीं कहीं पर फिफ्टीन रुपीज़ भी इसका लास्ट प्राइस जाता है। और बाकी आप सबको जब भी मैंने इस केक की आगे डेकोरेशन दिखाई थी, यानी कि ये वाले केक बोर्ड पे एमटीएफ पे, तो उस पर भी मैंने ये चीज़ शेयर की थी कि इस केक का जितना भी आप केक बनाते हो, दो ढाई के जी का वेट आराम से ये केक बोर्ड जो है हैंडल कर पाता है। तो यहाँ पे 3KG का केक था हमारा। थोड़ी सी टेंशन थी, लेकिन होपफुली अच्छा हो जाता, क्योंकि मैंने एक चीज़ सोची थी कि अगर ये हैंडल नहीं कर पाता है तो फिर भी मैं क्या करूँगी ना, सेम बोर्ड जो एमटीएफ का मैंने यहाँ पे ये यूज़ किया ना, एक और सेम बोर्ड लेके, बोर्ड जो है ना उसे मैं गम के साथ, यानी जो हमारे पास ग्लू वाली गम होती है उसके साथ मैं उसे फिक्स कर दूँगी, ताकि ये डबल सिक्योर्ड भी हो जाएगा बोर्ड हमारा। और इसे लेके तो मुझे खुद ही जाना है वेन्यू पे और सिर्फ रखना है वेन्यू टेबल पे, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। तो ये चीज़ों को मैंने पहले से प्लान कर लिया था जब मैंने देखा कि मेरे पास नहीं है सेम साइज़ का जो Drum Board है वो। तो यहाँ पर ये काफ़ी अच्छा ही है। पहले हम पूरे केक को इसी को जो हम bottom layer को डेकोरेट करें उसी को डेकोरेट करके पहले पूरा वेट देख लेंगे कि क्या वेट है किसके हिसाब से। उसके बाद सेकंड layer को इसके ऊपर शिफ्ट करने से पहले ही हम, अगर हमें लगेगा कि एक और बोर्ड इसके साथ अटैच करना चाहिए, तो सेकंड layer को शिफ्ट करने से पहले ही हम दूसरे वाले बोर्ड को इस पर शिफ्ट करेंगे, नहीं तो हम नहीं करेंगे। पर मुझे लगता नहीं कि ज़रूरत पड़ेगी, बट पूरा केक कंप्लीट होने के बाद, यानी कि ये वाले केक की पूरी layer कंप्लीट होने के बाद हम ये डिसाइड करेंगे कि हमें दूसरा वाला केक बोर्ड यूज़ करना है कि नहीं। तो इस तरीके से वन बाई वन लेयरिंग जैसे आप देख रहे हो वैसे ही हम लगाते जाएंगे। बटर स्कॉच फ्लेवर है, bottom layer को हमने बटर स्कॉच फ्लेवर के साथ कवर किया है कस्टमर की डिमांड पे, और जो टॉप वाली सरफेस है उसे हम वनीला ही रहने देंगे। और वनीला हमने ऑलरेडी बनाया है, जब वनीला स्पॉन्ज बनाया था तो वनीला उसमें हमने यूज़ किया था। और साथ में जब हम क्रीम बनाएंगे तो क्रीम में भी हम एक या दो ड्रॉप जितना वनीला एसेंस को डाल देंगे ताकि क्रीम में भी एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए वनीला का। तो वन बाई वन पूरी लेयरिंग हम करते जाएंगे आराम से। और जैसे मैं bottom layer की लेयरिंग कर रही हूँ सेम तरीके से हमें टॉप वाली layer की लेयरिंग करनी है। दोनों केक को अलग अलग करके मैं फ्रिज में रखूँगी और जब शिफ्ट करूँगी केक के ऊपर bottom layer पे तो मैं आपको दिखाऊँगी किस तरीके से मैंने शिफ्ट किया। काफ़ी ईजिली है, जो पहले से मेरे व्यूअर्स हैं उन्होंने काफ़ी बार देखा होगा, पर लेकिन जो नए हैं फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे विज़िट कर रहे हैं तो आप सबके लिए भी सारी चीज़ें हमेशा हमें करनी पड़ती ताकि आप सबको पूरा प्रोसेस स्टार्टिंग से लेके एंड तक समझ में आए। तो ये पूरी लेयरिंग हमने कर ली है।
वेट ज़्यादा नहीं था, वेट ठीक था, क्योंकि जो केक था बहुत ज़्यादा टॉल हाइटेड में नहीं था, फ्लैट शेप में ही हमें ज़्यादा बनाना था। तो पहले हम क्रीम की पूरी आइसिंग कर लेंगे अच्छे से वाइट क्रीम के साथ। इसे हमें वाइट और पर्पल रखना है, तो उसके लिए हमें अलग से कंट्रास्ट करना है कलर का, जो मैं क्रीम में यूज़ नहीं करूँगी पर्पल, अलग से ही कलर लूँगी जैसे मैं हमेशा लेती हूँ। सबसे पहले हमें वाइट बेस के साथ पूरे केक को करेंगे अच्छे से कवर, और कहीं से भी कोई भी ब्रेड क्रम ना दिखे, और कहीं से भी अगर थोड़े बहुत दिखते हैं तो उसे हम हाइड कर लेंगे, क्योंकि जब बटरफ्लाइज हम इस पर लगाएंगे तो वो सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी। तो सबसे पहले वाइट बेस के साथ पूरे केक को अच्छे से कवर करेंगे। और ये केक बोर्ड काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, थर्टीन रुपीज़ तो लगते हैं, थर्टीन रुपीज़ या फिफ्टीन रुपीज़ किसी किसी जगह में मार्केट में, लेकिन काफ़ी अच्छा है ये, मतलब प्रोडक्ट वाइज भी अच्छा है, प्राइस वाइज भी अच्छा है। और मैंने अभी तक इसमें दो के जी के केक बनाए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ढाई के जी के बनाए, लेकिन तीन के जी का केक मैंने अभी तक नहीं बनाया। ये मेरा फर्स्ट केक है थ्री के जी का, जो मैं इस वाले केक बोर्ड पे बना रही हूँ। तो एक्सपीरियंस भी है, हो गया है। और दूसरी चीज़ है कि एक चीज़ का हमें एक्सपेरिमेंट भी करने को मिल गया कि इस बोर्ड पे हम कितना वेट को हैंडल कर पाते हैं, तो ये चीज़ भी है। लेकिन हमेशा आप Drum Board ही यूज़ करें। ये तो मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं था, लेकिन इसलिए मैंने ये वाला केक बोर्ड यूज़ किया है, बट ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो इस तरीके से पूरी आइसिंग हम करेंगे केक की। और वेट जैसे मैंने कहा कि काफ़ी अच्छे से हैंडल हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और मुझे दूसरा बोर्ड भी इसमें लगाने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। बाकी अच्छे से पूरी आइसिंग को करेंगे, केक को एकदम अच्छे से ठंडा होने के लिए हम फ्रिज में रखेंगे। और आप सबको पता है कि जब भी मैं बड़े केक की आइसिंग करती हूँ तो हमेशा मैं सुबह के टाइम पे करती हूँ, दस, साढ़े दस, ग्यारह बजे कुछ इस तरीका का टाइम होता है, ताकि शाम को छः, साढ़े छः या सात बजे तक जो भी केक हमें वेन्यू पे देना हो या फिर क्लाइंट खुद आते हैं सेल्फ पिकअप के लिए, तो केक एकदम उनका अच्छे से चिल्ड और सेट रहना चाहिए, केक को एकदम अच्छे से रेस्टिंग का टाइम मिलना चाहिए। तो इतना टाइम हमें रखना चाहिए कि छः सात घंटे तक आराम से केक एकदम रेस्ट में रहे। तो अच्छे से पूरी आइसिंग करेंगे, एक बार और इसे एकदम अच्छे से आइसिंग करेंगे। टॉप वाली सरफेस पे भी जो भी एक्स्ट्रा क्रीम है उसे भी एकदम अच्छे से हम रिमूव करेंगे, पूरे डिज़ाइंस को एकदम अच्छे से हम बनाएंगे। तो स्क्रैपर के साथ सारी चीज़ें करेंगे, आप जिसके साथ भी कंफर्टेबल हो, अगर स्केल है आपके पास स्टील वाला उसके साथ भी कर, कर सकते हो, बड़े वाले स्क्रैपर्स भी आते हैं आप उसके साथ भी कर सकते हो। तो सबसे पहले इस तरीके से सारी चीज़ों को क्लियर करेंगे। क्रीम किस तरीके से विप्ड करनी है इसकी भी रेसिपी मेरे चैनल पे अपलोड है तीन बार, आप वो जाके भी चेक कर सकते हो। बहुत ही सिंपल तरीका है क्रीम को विप्ड करने का, बहुत Easy तरीका है। तो ऊपर की टॉप सरफेस को भी क्लीन कर रहे हैं और यहाँ पे आपको जो ये केक के क्रम्स दिख रहे हैं ना, इन सारी चीज़ों को हम फिर से कवर करने वाले हैं। लेकिन इसे हम थोड़ी देर के लिए पहले रेस्टिंग पे रखेंगे केक को कि थोड़ा सा ठंडा हो जाए, और जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद फिर से इसकी हम आइसिंग करेंगे पूरे वाइट क्रीम के साथ और जो पर्पल क्रीम है उसके साथ। और यहाँ पर केक बोर्ड भी जो है उसे भी हम साफ़ करेंगे। तो सारी चीज़ों को सेम तरीके से करेंगे। इसे थोड़ी देर मैं ना ठंडा होने के लिए रख देती हूँ फ्रिज में।
तो ठंडा होने के बाद जो है केक को हमने फिर से निकाल दिया। फिर से निकालने के बाद जो प्रोसेस है उसे हम सेम तरीके से करेंगे। जब ये थोड़ा देर हम ठंडा होने के लिए फ्रिज में रखते हैं ना, तो उसके बाद अगर इस पर आप आइसिंग करोगे ना तो आइसिंग बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से हो जाती है, आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। और अगर इतना ही आप हाफ एकदम अच्छे से आइस करके केक को रखोगे ना फ्रिज में, केक की जो केक जो क्रम्स है ना वो भी आपके हार्ड नहीं होंगे, जैसे सॉफ्ट है वैसे ही रहेंगे। तो ये सारी चीज़ों का थोड़ा सा फ़ायदा हो जाता है, थोड़ी देर चिलिंग करने के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। आप बिना ठंडा किए भी पूरी आइसिंग कर सकते हो, मैं भी बहुत बार करती हूँ। लेकिन अगर आप थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रखोगे उसके बाद फिर से इसकी आइसिंग करोगे ना तो बहुत जल्दी ही केक जो है एकदम आपका अच्छे से सेट भी हो जाता है और क्रीम जो है वो भी फटाफट आपकी पूरी केक पे लग जाती है। तो बस यही सब कुछ फ़ायदे होते हैं छोटी छोटी टिप्स एंड ट्रिक्स से। बाकी आपके पास जैसा टाइम होता है उसके हिसाब से आप टाइम अपना मैनेजमेंट करके सारी चीज़ों को कीजिए। आपको जिस तरीके के भी ऑर्डर्स आते हैं, बड़े छोटे, जितना भी टाइम है आपके पास दिन में, अगर आपको जितने भी ऑर्डर्स आते हैं आप अपने हिसाब से कर सकते हो। तो अच्छे से क्रीम को हमने लगाना है और इस तरीके से स्क्रैपर के साथ जितनी भी साइड वाली एजेस है फिर से हम इसे क्लीन करेंगे ताकि एकदम अच्छे से हमें इवन लुक मिले पूरे केक की। और उसके बाद जो है पर्पल कलर के साथ फिर से हम इस पर कलर इफेक्ट देंगे ताकि दो शेड का हम यहाँ पे कलर बना सके जैसा हमें चाहिए क्लाइंट के डिमांड के हिसाब से, यानी कि वाइट और पर्पल। और जो बटरफ्लाइज हम यूज़ करेंगे वो भी सेम हम पर्पल कलर की ही यूज़ करेंगे। और पर्पल दो कलर के कलर होते हैं, एक लेवेंडर कलर होता है, एक पर्पल होता है, तो दोनों में डिफरेंस होता है कलर में। और यहाँ पर जो मैं यूज़ करूँगी वो आपका जो कलर है वो पर्पल कलर है, तो हम वो यूज़ करेंगे। यहाँ पे लेवेंडर कलर यूज़ नहीं करेंगे। दोनों के कलर इफ़ेक्ट जो है काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होते हैं। तो एकदम अच्छे से हमें करना है सारी चीज़ों को, और कहीं से भी कुछ भी जो ब्रेड क्रम्स दिख रही है वो सारी चीज़ें हाइड हो जाएंगी। मैं बहुत कम क्रीम लगाने की यहाँ पे कोशिश कर रही हूँ जो केक की आउटर सरफेस है वहाँ पे, कि ज़्यादा भी क्रीमी ना हो केक, जैसा कि क्लाइंट को चाहिए उसके हिसाब से। लेकिन जहाँ जहाँ पे कुछ भी अनइवन दिखेगा उसे फिर से हम अच्छे से कवर करेंगे। थोड़ा सा टाइम लगता है बड़े केक को एकदम अच्छे से डेकोरेट करने के लिए, इसलिए थोड़ा सा टाइम लेके सारी चीज़ों को कीजिए ताकि अच्छे से केक एकदम आपका असेंबल हो सके, फिनिशिंग लुक अच्छे से आए और उसे रेस्टिंग के लिए भी अच्छा खासा टाइम मिल जाए। तो इस तरीके से सारी चीज़ों को हमें करना है। और ऊपर की टॉप सरफेस को भी एकदम अच्छे से हम क्लीन कर लेंगे यहाँ पे जो हमारे पास पैलेट नाइफ़ है उससे। और वेदर काफ़ी अच्छा था तो इसलिए बार बार क्रीम को फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है, आराम से आप रख सकते हो यहाँ पे। तो एकदम अच्छे से जो है यहाँ पे हम यूज़ करेंगे कलर। तो थोड़ा सा हमने यहाँ पे पैलेट नाइफ़ पे ले लिया है कलर, इस तरीके से डायरेक्ट ही हम इसे यूज़ करेंगे, कोई भी क्रीम के साथ इसे हम मिक्स नहीं करेंगे। डायरेक्ट कलर को यहाँ पे वाइट वाला जो बेस हमने केक का बनाया है उस पर लगाएंगे जैसे हम हमेशा करते हैं। तो एकदम इस तरीके से राउंड घुमाते हुए जो पैलेट नाइफ़ है उसके साथ जितना भी कलर लगा है सबको इस तरीके से कर लेंगे। और थोड़ी सी क्रीम मैंने और ले ली और उसी को हम इस तरीके से पूरा स्प्रेड कर देंगे। टॉप वाली सरफेस पे नहीं करना है अभी, सिर्फ जो नीचे सरफेस एकदम बॉटम वाली उसी पे हम सेम तरीके से करेंगे।
तो एकदम डार्क शेड हमने लिया है जैसा चाहिए तो इसलिए फ्रॉक का कलर भी मुझे क्लाइंट ने दिखा दिया था कि ये एग्जैक्ट कलर है, उसके हिसाब से ही हम यहाँ पर जो भी कलर कॉम्बिनेशन कर रहे हैं, पूरी थीम और डेकोरेशन जो भी सारी चीज़ें हैं उनके हिसाब से उनका कर रहे हैं। तो अच्छे से क्रीम यहाँ पे हमने लगा दी थी और कलर भी जो था उसके ऊपर थोड़ा थोड़ा हमने और अच्छे से लगा दिया। तो पूरे अच्छे से स्प्रेड करने के बाद कलर फिर इस पर हम डिज़ाइन बनाएँगे। तो ये ऑलमोस्ट डन है और जो भी एक्स्ट्रा क्रीम है उसे रिमूव कर लेंगे। फिर से थोड़ा सा और ऊपर करके लगाएँगे ताकि थोड़ा सा और अच्छे से लग जाए। और उसके बाद यहाँ पर जो हमारे पास स्क्रैपर है, स्क्रैपर की ये जो कॉर्नर वाली एजेज है उसके साथ यहाँ पे इस तरीके से डिज़ाइन बनाएँगे। स्क्रैपर को अपनी जगह पे ही रखना है। सबसे पहले यहाँ पे हमने स्क्रैपर के साथ पूरी एजेस को क्लीन कर लिया और उसके बाद जो है इसके साथ फिर से स्क्रैपर के साथ यानी कि डिज़ाइन यहाँ पे हम बनाएँगे। जो एक्स्ट्रा क्रीम है उसे रिमूव कर ली। रिमूव करने के बाद थोड़ी सी और लगा दी ताकि अच्छे से जहाँ पे ना लगी हो क्रीम हम वहाँ पर उस एरिया पे भी लगा सकते हैं। और अब जो है यहाँ पे हम डिज़ाइन बनाएँगे। तो ये कॉर्नर्स के साथ हम डिज़ाइन बना रहे हैं इस तरीके के स्विल्स के। काफ़ी जेंटली हमें रखना है, ज़्यादा भी इसे प्रेशराइज नहीं करना है, आराम से रखना। और जहाँ से भी थोड़ी सी ब्रेड क्रम अगर दिख रही है, क्रीम अगर रिमूव हो गई है, कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पे हम बटरफ्लाई लगाएंगे तो वो पार्ट जो है वो कवर हो जाएगा। इस तरीके से पूरा डिज़ाइन हम बनाएंगे। और सेम तरीका जैसे मैंने बॉटम layer का किया है, सेम टू सेम प्रोसेस हमें टॉप वाली सरफेस का भी करना है। कुछ भी दोनों में डिफरेंस नहीं है, सिर्फ फ्लेवर डिफरेंस है, बाकी सारी चीज़ें सेम है। उसे भी हमने छोटे बोर्ड में केक की आइसिंग करके रख देना है फ्रिज में। दोनों को अलग अलग ही रखेंगे फ्रिज में ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। उसके बाद जो है इसे हम ऊपर में शिफ्ट करेंगे दूसरी layer पे। अगर आपके फ्रिज में जगह है तो आप डायरेक्ट भी रख सकते हो, लेकिन किसी किसी के फ्रिज में नहीं होती है। तो ये शाम का टाइम था, केक बोर्ड अभी मैंने साफ़ नहीं किया। ये देखिए टॉप वाली जो सरफेस थी उसे भी हमने बना लिया, यानी कि टॉप layer. यहाँ पे दोनों को अलग अलग रखा और टॉप वाली layer को भी अच्छे से हम इस पर शिफ्ट करेंगे। नॉर्मल पैलेट नाइफ इस तरीके के साथ हम लगा के पूरे केक को घुमा रहे हैं और उसके बाद जो है इसे हम ऊपर रख देंगे यहाँ पे। तो केक एकदम अच्छे से अगर आप देख रहे हो आइस हुआ था हमारा, क्योंकि हमने अच्छे लंबे समय तक इसे रेस्टिंग के लिए रख दिया था। और ये इस तरीके से हम इसे शिफ्ट कर देंगे जेंटली, आराम से। केक की लेयर्स कुछ भी ख़राब नहीं हुई है और स्लोली इस पैलेट नाइफ को हम यहाँ से निकाल देंगे। तो काफ़ी Easy प्रोसेस है, एक बार अच्छे से देख लीजिएगा कि केक हमारा सेंटर पे है या नहीं, ये आपको चेक करना पड़ेगा। तो यहाँ पर इस तरीके से ये हमारे पास सेम कलर की बटरफ्लाई, जहाँ पे भी कोई पार्ट हमें दिख रहा है सबसे पहले उसे हम हाइड करेंगे। उसके बाद जो बाकी डेकोरेशन है उसे हम करेंगे। बहुत सिंपल डेकोरेशन थी बट केक बहुत प्रिटी था। तो यहाँ पे हमने लगा दी एक बटरफ्लाई और ये जो बटरफ्लाई थी ये थ्री इंच की बटरफ्लाईज थी।
तो इस तरीके से हर कलर की आपको बटरफ्लाइज मार्केट में भी इजीली मिल जाती है। अभी तो बहुत वैरायटीज़ है नॉन एडिबल बटरफ्लाइज़ की और अभी बटरफ्लाइज़ के बहुत ज़्यादा डेकोरेशन पार्ट के भी आइटम्स आए हुए हैं मार्केट में और केक से रिलेटेड भी बहुत सारी डिमांड्स बटरफ्लाई डेकोरेशन से भी रिलेटेड रहती है। तो यहाँ यहाँ पर जहाँ पर हमें लगेगा उसके हिसाब से करेंगे। अगर इसे थोड़ा छोटा साइज़ भी होगा बटरफ्लाई का तो कोई दिक्कत नहीं है तो भी अच्छी लगेगी। लेकिन ये साइज़ अवेलेबल था तो यही साइज़ मैंने लिया और ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी के हैं। और ऐसे स्टिकर्स लगा के आप एक दिन क्या दो दिन भी केक को रखोगे, स्टिकर्स ना आपके सॉफ्ट होंगे ना मेल्ट होंगे, कुछ नहीं होंगे, एकदम अच्छे से परफेक्ट जैसे है एकदम वैसे ही रहेंगे। पूरी डेकोरेशन को अच्छे से एकदम देखकर हमें लगाना है, जितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से। बर्थडे गर्ल का जो नाम है जब मैं केक दूंगी उससे पहले एकदम फ्रंट पे हमें लिखना है, केक बोर्ड पे हम नहीं लिखेंगे। और साथ में जो कैंडल होती है, बर्थडे टैग होता है, वो हम दे देंगे। और काफ़ी अच्छा सा बर्थडे टैग है इसके साथ जो मैं आपको दिखाऊंगी। और ये जो केक था, ये केक मुझे देना ही था वेन्यू पे। और साथ में जो इसका केक का प्राइस है ओवरलुक के साथ भी मैं आपको दिखाऊंगी कि कितना मैंने लिया है। तो यहाँ पे ये ऑलमोस्ट चीज़ें कंप्लीट हैं। थोड़े से स्प्रिंकल्स और हम करेंगे। यहाँ पे वाइट वाले जो पर्ल्स वाले स्प्रिंकल्स होते हैं ना, ये वही वाले हैं, ये थोड़े बड़े साइज़ के हैं। एक एक करके जो बड़े वाले स्प्रिंकल्स हैं, यानी कि ये पर्ल वाले मोती जो हैं, इन्हें हम लगाते जाएंगे। और उसके बाद जो छोटे वाले हैं मीडियम साइज़ के, उन्हें बस नॉर्मली हम जैसे स्प्रिंकल करते हैं वैसे हम यहाँ पे स्प्रिंकल करेंगे। और इस केक को शाम को मैंने फिर से चार, साढ़े चार, पाँच बजे कुछ इस तरीके का टाइम था, दोनों लेयर्स को एक दूसरे के ऊपर शिफ्ट किया था और उसके बाद फिर से फ्रिज में इसे रख दिया था ठंडा होने के लिए। और जब क्लाइंट को देना था तभी इस केक को निकाला था मैंने। तो इस तरीके से हमने दोनों चीज़ों को कंप्लीट कर लिया। हाइट बहुत ज़्यादा कम नहीं थी, बहुत ज़्यादा नहीं थी, काफ़ी अच्छी हाइट थी, एकदम परफेक्ट हाइट थी। और जो टिन जो मैंने यूज़ की है, अगर सेम टिन्स अगर आप यूज़ करते हो तो आपको हमेशा परफेक्ट केक की हाइट भी मिलेगी और सारी चीज़ें जो है एकदम स्टेप बाय स्टेप जैसे हम थ्री लेयर्स में या टू लेयर्स में करते एकदम परफेक्ट आपको वैसे ही मिलेंगी, जो लुक्स वाइज भी बहुत अच्छी लगेगी और प्रेजेंटेशन वाइज भी बहुत अच्छी लगती है दिखने में। इस तरीके से स्प्रिंकल्स हमने कर दिए सारे, ऑलमोस्ट हमारा का केक जो है वो एकदम कंप्लीट है। अच्छे से चेक करेंगे कहीं से भी कोई कमी ना हो, जैसे हम हमेशा देखते हैं फाइनल लुक पे कि सारी चीज़ें एकदम सही से होनी चाहिए, कहीं पर भी कुछ भी कमी होगी तो हम उसे उस टाइम ही डेकोरेशन के साथ कवर कर लेंगे। तो इस तरीके से केक हमें जहाँ तक लगता है पूरा कंप्लीट है और इसकी ओवरऑल लुक और प्राइस आप दोनों को दिखाती हूँ मैं। तो यहाँ पे ये पूरी ओवरऑल लुक है इस केक की। वेन्यू पे ऐसे ही हम लेके जाएंगे केक, वहाँ पे हमें कुछ भी डेकोरेट नहीं करना है। बर्थडे टैग यहाँ पे मैंने लगा दिया है। 3KG का हमारा केक था ये, सिंपल सोबर सा। पूरी वेन्यू पे जाने का यानी कि डिलीवरी चार्जेस सारी चीज़ों को लेके 1000 इस केक का मैंने चार्ज किया है। आप अपनी जगह के हिसाब से ज़्यादा कम जैसा है वैसा चार्ज कर सकते हो। बाकी आज की वीडियो अगर आप सबको पसंद आई होगी तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा, ढेर सारे कमेंट्स और ऐसे ही मोटिवेट कर जाइएगा। और जो चैनल पे नए सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thanks for watching.